श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि हर बार की तरह इस बार भी हम सभी के प्यारे गुरुजी 2 अगस्त को सावन की शिवरात्रि पर ऑनलाइन पूजन कराएंगे, जिसका लाभ हम सभी लोग अपने घर पे बैठ करके टीवी के माध्यम से ले सकते हैं ना। तो पूजन सामग्री आप लोगों ने नोट की होगी, थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है पूजन की सामग्री में, मतलब चीजें वही हैं, बस उसकी नई सूची जारी हुई है जो कि है उसमें कुछ रेशियो में फेरबदल हुए हैं। कॉपी ले लो, पेन ले लो, नोट करते हुए चलिएगा। और इस बार की पूजन सामग्री में मेहंदी भी शामिल हो गया है। साथ ही साथ इस वीडियो में जो हम लोग पार्थिव शिवलिंग का पूजन करेंगे, उस शिवलिंग का विसर्जन कब करना है, क्या उसी दिन करना है, रात में करना है, सुबह करना, इसकी बात हम लोग करेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले कॉपी ले लो, पेन ले लो, एक एक चीजों को नोट करते हुए चलिएगा, फोटो के साथ सारी चीजों को समझाऊंगा, है ना। देखो स्क्रीन पे आपको गेहूं के दाने दिख रहे होंगे, तो आपको 21 गेहूं के दाने लेने हैं, 21, है ना। आगे बढ़ते हैं, 21 गेहूं के दाने के साथ में आपको चावल लेना है, 108 चावल के दाने जो कहीं से खंडित ना हो, अक्षत जिसे बोलते हैं, जिसकी क्षति ना हुई हो, 108 चावल के दाने आपको लेने होंगे, है ना। यहां पे स्क्रीन पे आपको कुछ ब्लैक ब्लैक सा दिख रहा होगा, यह है कमल गट्टा, किसी भी पूजा पाठ के स्टोर पे मिलेगा। 5 कमल गट्टे आपको लेने होंगे। एक छोटी सी जानकारी आपको यहां पे और बता दूं, आप लोगों में से जिन भी लोगों को कोई सामग्री ना मिलेगी, ठीक है ना, अभी आपके पास में 2 से 3 दिन का समय है, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिएगा, वो सामान मैं आपके घर तक पहुंचाऊंगा। यहां पे व्हाट्सएप का नंबर मैं लिख दे रहा हूं, एक बार नोट कर लो, nine double zero five six four three three four five. इस पे फोन नहीं लगेगा, सिर्फ मैसेज करना, मैं वो आपके घर तक डिलीवर करूंगा, ठीक है ना। कोई भी चीज ना मिलती हो मुझे मैसेज कर देना, ठीक। 5 कमल गट्टे हो गए। साथ ही साथ आपको लेने होंगे काली मिर्च, है ना। काली मिर्च भी यहां पे परिवर्तन हुआ है, पहले गुरुजी ने 51 काली मिर्च की बात की थी, इस बार सूची वही है, बस आपको काली मिर्च थोड़ा सा कम लेना होगा, इक्कीस, 21 काली मिर्च की जरूरत हमें पड़ने वाली है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, फिर यहां पे आपको काला तिल दिख रहा है। पहले गुरुजी ने बताया था कि हमें 108 काले तिल को लेने हैं, लेकिन इस बार नई सूची में यह चीज डिसाइड हुई है कि हमें गिनती नहीं करनी है काले तिल में, आपको बस एक चुटकी काला तिल ले लेना होगा, ठीक है ना। अब उस एक चुटकी काले तिल में चाहे 10 दाने आ जाए, चाहे 500 दाने आए या फिर 1000 आ जाए, उससे मतलब नहीं है, एक चुटकी काला तिल लेना। काले तिल के साथ में फिर से आपको इस तरीके से लेना होगा धतूरा, ठीक है ना। धतूरे की बात पहले कही गई थी 2 धतूरे, लेकिन इस बार परिवर्तन करके धतूरों की मात्रा कम की गई है और वो है एक धतूरा मात्र आपको लेना होगा, ठीक है ना। धतूरा भी समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, बेलपत्र। पहले बेलपत्र की जो बातें थी वो थी 21 बेलपत्र लेने की, बट यहां पे थोड़ा सा परिवर्तन नई सूची में की गई है और वो है हमें इस बार 7 बेलपत्र लेनी है जो कहीं से कटी पिटी ना हो। एक चीज का ध्यान दीजिएगा, बेलपत्र आप एक दिन पहले भी ला करके रख सकते हैं। 2 अगस्त सावन की शिवरात्रि पर बेलपत्र को छूइएगा भी नहीं, तोड़ने की बात तो बहुत दूर है, छूइएगा भी नहीं, आपको दोष लग जाएगा, ठीक है ना। इस चीज का ध्यान रखना, पेड़ में पौधे में से एक भी पत्ते को तोड़ना नहीं है। अगर आप नहीं ले पा रहे हो तो महादेव के शिवलिंग के ऊपर जो बेलपत्र चढ़ी हो उसी को धुल करके इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। इसीलिए गुरुजी ने 21 से 7 कर दिया है बेलपत्र को, है ना।
आगे बढ़ते हैं। बेलपत्र के साथ में सभी देवी देवताओं को एक चीज बहुत प्रिय होती है और वो है शमी का पत्ता। वैसे तो शमी का पत्ता शनि देव को बहुत प्रिय है, लेकिन सभी देवी देवताओं को चढ़ता है, तो महादेव को भी 7 शमी के पत्ते की जरूरत यहां पे पड़ने वाली है। ठीक, साथ ही साथ आपको लेना होगा इस तरीके से फूल, है ना। जानबूझ करके मैंने ऐसा फूल दिखाया है ताकि आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। आपके घर के आसपास में कोई भी पुष्प मिल जाए, सफेद हो, पीला, लाल, हरा, कोई ऐसा भी फूल हो, फूल लेना। फूलों की मात्रा को गिनिएगा नहीं, ज्यादा मात्रा में फूल लेना। पता है क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जब पूजन होगी ना तो आपसे पता है क्या कहा जाएगा, थोड़ा सा अक्षत लीजिए, थोड़ा सा फूल लीजिए, यहां पे चढ़ाइए, ऐसे चढ़ाइए, वैसे चढ़ाइए। तो आप अगर गिन के लिए रहोगे ना चीजों को तो आप फिर वहां पे भूल जाओगे और आपका कम पड़ जाएगा। इसीलिए जितनी चीजें मैं आपको बताऊंगा उन सभी चीजों को छोटी छोटी कटोरी लेकर के, दोना जिसको बोलते हैं, उसमें रखना और कुछ चीजें अलग से भी अपनी थालियों में रखना, जिससे जब पूजन स्टार्ट होगा तो आपको जो गिनती करके रखे हो उसमें से मत छूना, जो अलग से रखे हो थाली में उसमें से इस्तेमाल करना, ठीक है ना। मैं 2 बार से पूजा करता चलाया हूं ऑनलाइन, इसलिए मुझे सारी चीजें पता है, आपको मैं बस मैं अचेत कर रहा हूं, ठीक। फूल की बात आ गई। दूसरी चीज आती है, सबसे बड़ी चीज, वो है लाल फूल। लाल फूल में जैसे ही लाल फूल का नाम आता है लोगों के दिमाग में गुलाब का फूल आता है। तो गुलाब का फूल जरूरी नहीं है कि आपको खड़ा ही लेना है, गुलाब की 7 पंखुड़ियों को आपको लेना हो। कितनी? 7 पंखुड़ियों को। अब एक चीज मैं बताने जा रहा हूं, उस चीज को नोट करिएगा। स्क्रीन पे आपको एक पुष्प दिख रहा होगा, इस पुष्प को बोलते हैं केतकी का फूल। कौन सा है? केतकी का। आपको कोई फूल मिले ना मिले कोई दिक्कत नहीं है, इस केतकी के फूल को भूल कर भी मत लेना, वरना 1000 गौ हत्या का पाप मिलेगा। और जब ये पाप चढ़ जाता है तो लाखों उपाय कर लोगे, कितने भी उपाय कर लो, आपको फिर उससे दोष से कोई मुक्ति नहीं मिलने वाली। इसीलिए 1000 गौ हत्या के पाप से बचने के लिए इस केतकी के पुष्प को किसी भी देवी देवता को चढ़ा देना, बट अपने महादेव को मत चढ़ाना भूल कर भी। श्राप का यहां पे है, बहुत लंबी कहानी है, कभी विस्तार में बताऊंगा, पहले ध्यान रखना इस फूल को मत चढ़ाना, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। नोट करो, आपको लेना होगा 5 चीजों को जिन्हें पंचामृत बोलते हैं, अलग से रखना हर एक चीजों को। सबसे पहले थोड़ा सा दूध लेना, जो दूध होगा वो गौ माता का होगा और कच्चा दूध लेना होगा। दूसरी चीज आपको लेनी होगी दही, ठीक है ना। इन सभी चीजों को अलग अलग कटोरी में रखना, अलग अलग प्लेट में। दूध लेना, दही लेना, घी, जो घी लोगे वो भैंस का घी नहीं होना चाहिए, वो भी किसका होगा? गौ माता का घी होगा। साथ ही साथ आपको मिश्री के दाने, अगर मिश्री आपके घर के आसपास नहीं मिलती है तो शक्कर भी ले सकते हो, जिसे चीनी बोलते हैं, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। और जो पांचवी चीज है वो आपको शहद लेनी होगी, ठीक है ना। इस चीज का ध्यान रखिएगा। इन सभी चीजों को अलग-अलग कटोरियों में थोड़ा-थोड़ा करके आप सबको रख लेना है। इन सभी चीजों के साथ में हमें जरूरत होगी इत्र की, ठीक है ना। कुछ सुगंधित चीजों की जरूरत होती है जिसके लिए हमें इत्र लेना चाहिए। अगर आप लोग महादेव के शिवलिंग के पास जाते होगे, जो ब्राह्मण देवता, जो पंडित जी लोग वो कराते हैं ना रुद्राभिषेक, आप देखो तो वो फुस फुस जैसे होता है ना, दबाओ तो फुस फुस करके परफ्यूम निकलता है, उसका इस्तेमाल करते हैं। कभी भी रुद्राभिषेक हो या फिर महादेव का कोई भी पूजन हो, हमेशा इत्र का इस्तेमाल करना चाहिए, परफ्यूम फुस फुस वाला नहीं यूज करना चाहिए, ठीक है ना, वरना दोष लगता है। समझ में मेरी बात को? तो आपको इत्र लेना है। इत्र के साथ में पहले गुरुजी ने बताया था सुपारी 2 लेने के लिए, लेकिन इस बार थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है, सुपारी आपको इस बार 3 लेनी है। ध्यान रखिएगा, सुपारी 2 प्रकार की आती है, एक खाने वाली, एक पूजा पाठ वाली। तो आपको पूजा पाठ में इस्तेमाल करने वाली 3 सुपारी को लेना होगा, बहुत बड़ी मत लेना, छोटी छोटी लेना। साथ ही साथ आपको चंदन लेना होगा, ठीक है ना। चंदन में पीला चंदन भी ले लेना और लाल चंदन भी लेना, दोनों चंदन का इस्तेमाल हम सभी लोग पार्थिव शिवलिंग की जब विसर्जन पूजन करेंगे उस टाइम पे हम लोग इस पूजन की बात करेंगे, चंदन का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है ना। पीला चंदन भी लेना और लाल चंदन। दूसरा, जब गुरुजी पूजन कराएंगे ना तो आपसे कहेंगे थोड़ा सा वस्त्र पहनाइए, तो वस्त्र के फॉर्म में पता है क्या होगा, मौली आपको लेना होगा, इसीलिए एक बंडल मौली लेना, इसको आराम से थाली में किनारे रख देना, ठीक है ना। मौली लेना, मौली के साथ में हमें जरूरत होगी रोली की, ठीक है ना। जब पूजन स्टार्ट करोगे ना तो बीच बीच में आपसे कहेंगे रोली चढ़ाइए, चंदन चढ़ाइए, तो इसीलिए आपको रोली की भी जरूरत वहां पे पड़ने वाली। इनमें से कोई भी चीज आपको नहीं मिलती है, बेहिचक आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिएगा, मैं आपके घर तक पहुंचाऊंगा बाई कुरियर, ठीक है ना। तो इतनी बात समझ में आ गई। साथ ही साथ यहां पे आपको अबीर दिख रहा होगा, तो आपको अबीर गुलाल भी थोड़ा थोड़ा लेना है, बहुत ज्यादा नहीं, हाँ थोड़ा थोड़ा अबीर गुलाल ले लेना। अब देखो जो परिवर्तन हुआ है, एक चीज बढ़ाई गई है और वो है मेहंदी। यहां पे आपको कुप्पी वाली मेहंदी दिख रही होगी जो कि हाथों में लगाई जाती है। कोशिश करना ये कुप्पी वाली मेहंदी ना मिले, है ना। मेहंदी का पत्ता अगर आपको मिल जाता है, इससे सुंदर बात कोई नहीं हो सकती। पहले खोजेंगे कि मेहंदी का पत्ता आपको मिल जाए, अगर मेहंदी का पत्ता नहीं मिलता है तो आप फिर इस तरीके से मेहंदी ले सकते हैं, लेकिन पहले कोशिश करिएगा कि मेहंदी का पत्ता आपको मिल जाए। साथ ही साथ आपको लेना होगा कपूर। क्या लोगे? कपूर, दो कपूर लेना, बहुत ज्यादा नहीं। कपूर के साथ में आपको धूप बत्ती, यहां पे अगरबत्ती का इस्तेमाल नहीं करना है, आपको धूप बत्ती लेनी होगी। साथ ही साथ आपको कोई भी 5 फल जो सबसे ज्यादा आपके फैमिली के हिसाब से ठीक हो, जैसे ठीक हो इसका मतलब कि जैसे मान लीजिए कि आपकी सैलरी घर की 10,000 है, देखो मैं सबको लेकर के चलता हूं, ऐसा नहीं कि मैं कह दूं कि 10 किलो सेब ले लो, नहीं। जैसे मान लीजिए कि आपके घर की सैलरी 10,000 है, उसी के अकॉर्डिंग चीजों को खरीदा करो, है ना। ऐसा नहीं कि 10,000 पाते नहीं हो तो काजू बर्फी खरीद लो 1000 रुपए किलो, नहीं, ऐसा कुछ मत करना, ठीक है ना। जितना आपके घर की क्षमता हो उसी हिसाब से खरीदना। 5 फल ले लो, कोई भी एक एक करके ले लेना है, 5 फल हो गए। और इसी प्रकार से मिठाई भी थोड़ा सा ले लेना, ठीक है ना। मिठाई में जो आपके घर की सिचुएशन के हिसाब से ठीक हो, अगर आपके घर की सिचुएशन बहुत अच्छी है तो काजू की बर्फी ले लो, खराब है थोड़ी सी लड्डू ले लो, पेड़ा ले लो, है ना, ऐसे भी कर सकते हो, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो जो सबसे जरूरी चीज है, मैं समझ नहीं पाता हूं गुरुजी इस बात को क्यों नहीं बताते हैं, किसी भी पूजन पाठ की सामग्री में गुरुजी के द्वारा जो लॉन्च किया गया है उसमें नारियल की बात नहीं लिखी गई है। मैं आपसे पर्सनल रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अपना भाई जो भी मान लो आप मुझे, भाई, छोटा भाई, बड़ा भाई, आप नारियल जरूर लेके बैठना, ठीक है ना। आप देखना जब पूज्य गुरुजी पूजन कराएंगे वो खुद नारियल का इस्तेमाल करते हैं, हम लोग को पता नहीं क्यों नहीं बताते। मैं दो बार से पूजन कर रहा हूं और हम लोग को नहीं बताते, खुद यूज कर लेते हैं, पता नहीं क्यों। इसीलिए इस बार मैं आपको बता रहा हूं कि नारियल लेकर के बैठना जरूर, ठीक है ना, जो जूट वाला होता है जिसके अंदर पानी होता है। साथ ही साथ आपको दो दीपक लेने हैं, एक दीपक आपको जलाना होगा जब पूजन स्टार्ट होगी और दूसरा दीपक जलाना होगा जिस टाइम पे हम क्या कर रहे होंगे, आरती कर रहे होंगे, ठीक है ना। इतनी बातें समझ में आ गई होंगी आपको। अब बात करते हैं कि जिस मिट्टी से आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करोगे वो मिट्टी कौन सी होनी चाहिए। मैंने एक वीडियो अलग से बनाई है मिट्टी के लिए कि अगर आप ब्राह्मण हैं कौन सी मिट्टी लोगे, क्षत्रिय हो कौन सी मिट्टी लोगे, शूद्र हो कौन सी मिट्टी लोगे, वैश्य हो कौन सी मिट्टी लोगे, इसकी वीडियो पड़ी हुई है, वीडियो वाले सेक्शन में जाके देख लेना। अब देखो बात यहां पे करते हैं विसर्जन वाली सबसे इंपॉर्टेंट चीजें। देखो एक तिथि होती है जो कि है शिवरात्रि, है ना, हम लोग कब पूजन कर रहे हैं, शिवरात्रि को ही। तो अगर शिवरात्रि के दिन आप पूजन कर रहे हैं पार्थिव शिवलिंग का, तो इसका नियम होता है कि आप चाहें तो पार्थिव शिवलिंग को पूरी रात घर पे रख करके और अगले दिन ले जाकर के विसर्जन कर दें, ये नियम होता है। अब शिवरात्रि का दिन है तो आप चाहें तो उसी दिन विसर्जन कर दो या फिर अगले दिन। कोई और तिथि अगर होती, शिवरात्रि के अलावा कोई भी और तिथि होती, तो महादेव का पार्थिव शिवलिंग कभी भी पूजन के बाद घर में नहीं रखा जाता, उसी दिन विसर्जन किया जाता है। लेकिन शिवरात्रि का समय ऐसा होता है जिस दिन हम चाहे तो उसी दिन विसर्जन कर दें रात में, या फिर चाहे तो सुबह विसर्जन कर दें। बात कर, आती है भैया विसर्जन हम करेंगे कहां पे। विसर्जन आप चाहो तो अपने घर की बाल्टी लेना, साफ सुथरी बाल्टी हो, उसमें पानी भरना और महादेव के शिवलिंग का विसर्जन अपने ही घर में बाल्टी में कर देना, और फिर इस बाल्टी को उठा करके किसी भी नदी, तालाब, सरोवर, कुआं, बावड़ी में ले जा करके विसर्जन कर देना बाल्टी को। बाल्टी को मतलब बाल्टी के अंदर के जो भी जल होगा, पार्थिव शिवलिंग होगा। बात करते हैं कि भैया हमारे घर के आसपास में कोई नदी तालाब नहीं है, तो अगर नहीं है, नहीं है तो आप अपने घर के आसपास में चाहे पीपल का पेड़ हो, चाहे बेल का पेड़ हो, चाहे वट का पेड़ हो, वहां पर जाकर भी विसर्जन कर सकते हो, ठीक है ना। इतनी सारी चीजें मैंने आपको बताई, जो भी चीजें अपडेट हुई थी मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करिएगा। और फिर से बता रहा हूं, कोई सामान आपको नहीं मिलता तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप हमें व्हाट्सएप करिएगा, मैं आपके घर तक उन सभी सामग्री को जरूर पहुंचाऊंगा, ठीक है ना। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें। मेरे जितने भी भाई बहन आवाज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।